Hello everyone, myself Anshul Dhiman and welcome back to my YouTube channel Education Hub. So guys, आज की मेरी इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही हमारा इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो है लेकर आई हूँ। हमारा आज का जो टॉपिक है निबंध का वो है गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी। तो ये ऐसे आपके लिए इम्पॉर्टेंट होने वाला है। अब आपका इस पर कंपटीशन होगा और आप अपनी जो है स्पीच भी देंगे, तो I hope ये जो है दोनों ही तरीके से आपके लिए जो है वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। सो इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ध्यान से ज़रूर देखिएगा और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगती है, आपको पसंद आती है, सो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे अपने वैल्यूएबल फीडबैक्स देना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा एसे, यानी कि हमारा एसे का जो इंट्रोडक्शन होता है। आप चाहे तो इनको हेडिंग डाल के अपने अकॉर्डिंग उसको भी लिख सकते हैं। तो अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। हम सभी को, यानी कि हम जो भारतवासी हैं, इस बात पर गर्व होना चाहिए कि हम भारत जैसे देश के नागरिक हैं जो गणतांत्रिक होने के साथ-साथ लोकतांत्रिक भी है और जहां सभी को समान अधिकार प्राप्त हैं। गणतंत्र दिवस के दिन ही हमारे देश का संविधान लागू हुआ था जिसमें हमारे अधिकारों का वर्णन है। फिर आप एक बहुत अच्छी सी कोटेशन यूज़ करेंगे। आप चाहें तो इस कोटेशन को मैंने पैराग्राफ के बाद यूज़ किया है, आप चाहें तो इसको पैराग्राफ से पहले भी यूज़ कर सकते हो। आप लिखेंगे, विजय पर्व गणतंत्र दिवस है, नव भारत की नव पहचान, कोटि कोटि जनता ने पाया अपना निर्मित नया विधान। फिर है हम लिखेंगे आगे, गणतंत्र दिवस को 26 जनवरी भी कहा जाता है जो हर साल पूरे भारत में मनाया जाता है। 26 जनवरी 1930 को रावी नदी के तट पर नेहरू जी की अध्यक्षता में पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्ति का प्रस्ताव कांग्रेस अधिवेशन में पास हुआ। संघर्ष चलता रहा, निरीह जनता स्वतंत्रता की बलिवदी पर चढ़ती रही। अंततः शहीदों का खून रंग लाया और देश स्वतंत्र हुआ। तो चलो, ऐसे बहुत इजी क्वेश्चन है, बट फिर भी मैं आपके लिए ये क्वेश्चन ड्रॉप करती हैं क्योंकि ये जो है अब हमारे कुछ जो व्यूअर्स हैं, हमें सबको पता है 15 अगस्त है हमारा जो देश स्वतंत्र हुआ, बट उसका ईयर यानी कि सन कौन सा था, ये आप जो है पूरी कंप्लीट डेट जल्दी से देखते हैं अपना, जैसे अपना ही नॉलेज को चेक कर पाएंगे आप। ड्रॉप कीजिए मुझे कमेंट बॉक्स में। तो फिर आगे लिखेंगे, 26 जनवरी 1950 को अखंड भारत का संविधान लागू कर दिया गया। ये हुआ था 26 जनवरी 1950 को। फिर है 26 जनवरी को तीनों भारतीय सेनाओं जल, थल और नभ जल यानी कि वाटर, थल यानी कि जो हमारी भूमि है लैंड, और नभ यानी कि आकाश के द्वारा भव्य परेड किया जाता है। भारतीय सेनाओं के द्वारा राष्ट्रपति को सलामी दी जाती है तथा अत्याधुनिक हथियारों और टैंकों का प्रदर्शन किया जाता है। देश की राष्ट्रीय शक्ति का प्रभाव दिखाया जाता है। परेड में देश के विभिन्न राज्यों की प्रदर्शनी होती है। हर प्रदर्शनी भारत की विविधता और सांस्कृतिक समृद्धि प्रदर्शित करती है। गणतंत्र दिवस पर देश अपने महान नायकों को याद करता है, यानी कि जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स हैं। इस दिन स्कूलों और कॉलेजों में भी अनेक कार्यक्रम होते हैं। गणतंत्र दिवस भारत के गौरव और स्वाभिमान का दिवस है। इस दिन हर भारतवासी को अपने देश को शांतिपूर्ण और विकसित बनाने के लिए प्रतिज्ञा करनी चाहिए। आज के समय में यदि हम स्वतंत्र रूप से कोई भी फैसला ले सकते हैं या फिर किसी प्रकार के दमन तथा दुर्व्यवस्था के खिलाफ आवाज़ उठा सकते हैं, तो ऐसा सिर्फ हमारे देश के संविधान और गणतांत्रिक स्वरूप के कारण संभव है। यही कारण है कि हमारे देश में गणतंत्र दिवस को एक राष्ट्रीय पर्व के रूप में मनाया जाता है। यही वह दिन है जब हमारे देश विश्व मानचित्र पे एक गणतांत्रिक देश के रूप में स्थापित हुआ। यही कारण है कि इस दिन को पूरे देश भर में इतने धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। सो गाइज, ये हमारा ऐसे था। लास्ट में फिर से मैंने एक बहुत अट्रैक्टिव सी कोटेशन आपके लिए ली है, आप इसको लिखेंगे। देखिए, भारत के गणतंत्र का सारे जग में मान, दशकों से खिल रही उसकी अद्भुत शान। सब धर्मों को देखकर मान रचा गया इतिहास का, इसलिए हर देशवासी को इसमें है विश्वास। मेरा भारत महान, मेरा भारत महान। सो गाइज, ये था हमारा बहुत प्यारा सा एक शॉर्ट ऐसी अट्रैक्टिव सा। I hope ये आपके लिए हेल्पफुल रही है वीडियो। सो गाइज, अब अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है so please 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 hit the like button और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मुझे अपनी ANSHU को ऐसे ही सपोर्ट कीजिए जिससे कि मैं आपके लिए ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ लेकर आती रहूँ। और जो है अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है, सेम नेम है हमारा, आप सर्च कीजिएगा जाके eduhubwithanshu के नेम से। वहाँ पर आपको मुझे मैसेज करना होगा और वहाँ पर मैं आपको विदाउट एनी कॉस्ट जो है पीडीएफ प्रोवाइड करा दूँगी। बस आपको अपना जो है यही समझना होगा, आपकी जो कॉस्ट है कि आप मुझे ऐसे ही कंटिन्यू सपोर्ट करते रहिए, क्योंकि आपके जो लाइक कमेंट्स हैं वो मेरे लिए बहुत अच्छा मोटिवेशन का वर्क करते हैं। So guys, thank you for watching my complete video and good luck for your competition. Keep supporting me. आज के लिए इतना ही। Thank you so much.